ये रेसिपी देखी मेरे बेटे ने, कहता ब्रेकफास्ट में तो मम्मा यही खाऊंगा। मैं कहा दिखाना कुछ मुश्किल ना हो कि मेरा सारा दिन ही लग जाए। फिर मैंने देखा, मैं कहा तो potato bites से कोई बात नहीं, हम आपके लिए बना देते हैं। ये बनती है दो चीज़ों से, आलू और ब्रेड। तो हमारे पास आलू तो ऑलरेडी बॉयल पड़े हुए थे, तो मैंने ब्रेड भी ले ली है। ब्रेड का जो साइड वाला है ब्राउन पार्ट, हमने वो काट देना है बड़े ही अच्छे से। फिर हमने इसके अंदर इसको मिक्स करना है, जैसे कि दीदी जी वीडियो में हमें बता रही हैं। बच्चों की चल रही हैं छुट्टियां भी, एक महीने की गाइस छुट्टियां पड़ी हैं, तो समझ नहीं लगती रोज़ रोज़ क्या बनाएं। तो अपने बच्चों को ही बोल दिया करो रेसिपी दे दो, जो खाना है आपने मैं बना देती हूँ। तो गाइस मेरी यहाँ पे दोनों चीज़ें हो चुकी हैं रेडी। इनों को करना है आपने अच्छे से मिक्स। तो मैंने यहाँ पे आलू मिक्स कर लिए, तो मुझे लग रहा है कि ब्रेड भी इसी समय मुझे डाल लेनी चाहिए। तो मैंने दोनों चीज़ों को इकट्ठा किया, दोनों को अच्छे से मिक्स किया। मेरे हाथ में दर्द होने लगी थी, आलू थे ठंडे तो मुझे उससे प्रॉब्लम आ रही थी। आप कोशिश करना कि फ्रेश ही बॉईल करना। तो गाइज़ यहाँ पे मैं बड़े अच्छे से इसको मैश कर रही हूँ। इसके बाद आपने कुछ इसमें स्पाइस ऐड करने हैं कि जैसे उन्होंने बोला आपने इसमें करना है एक चम्मच कॉर्नफ्लावर, जो कि फुले फुले बनेंगे, I think उसके लिए ही होगा। तो देखते हैं कैसे बनते, चलो देखते हैं ये रेसिपी कारगर है कि नहीं। तो हम इसमें थोड़े से स्पाइस और ऐड करते हैं। मैं इसमें करने लगी हूँ अपनी तरफ से कुछ कारीगरी। मुझे जिंजर गार्लिक पेस्ट बहुत अच्छा लगता है, मेरे बेटे को भी बहुत अच्छा लगता है, तो मैं अपनी तरफ से डाल रही हूँ, उन्होंने नहीं बोला डालना है। दूसरी चीज़ हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो, जो कि इसका टेस्ट बच्चों को बहुत अच्छा लगता है। पिज़्ज़े के ऊपर चाट चाट के खाते हैं। मैंने इसको खोला था पहले थोड़ा सा, तो मुझे लगा निकल जाएगा, बट नहीं निकला, तो मैंने इसको पूरा ही खोल दिया। मैंने कहा इसको पैकेट का मैंने क्या करना है, मैं पूरा ही फाड़ के इसको फेंक देती हूँ। बच्चे चिली फ्लेक्स कितने खुश होकर खाते हैं, यही सब्जी में मिर्ची आ जाए ना तो मुँह नहीं लगाते, पता नहीं ऐसा चिली फ्लेक्स और नॉर्मल मिर्च में क्या फ़र्क है। थोड़ी सी हम इसमें और ऐड करेंगे काली मिर्च, जो कि जो कि इसके टेस्ट को करेगा इनहेंस। नमक डालिए अपने स्वाद अनुसार और इसको अच्छे से मिक्स करें। इतने अच्छे से मिक्स करना है कि बिल्कुल ही क्या बोलूँ मैं, आप देख लो, मैं कुछ बता नहीं सकती, बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना। तो मैंने यहाँ पे तीन बॉल बना लिए हैं। तब आपने अच्छे सेल्फ साफ करके बहुत ही अच्छे साफ करना। तो मैंने यहाँ पे सेल्फ साफ कर ली है। अब इसको मैंने अभी भी मुझे प्रॉपर मिक्स नहीं लग रहे थे, फिर मैंने इसको की थोड़ी सी बटरिंग, यार सबको ही बटरिंग की ज़रूरत होती है। तो मेरा यहाँ पे प्रॉपर जैसे उन्होंने बोला था कि आपने इसको लंबा लंबा करके फिर कट करने हैं, तो मेरा यहाँ पे लंबा लंबा जो भी है वो नहीं बन रहा था। तो पता नहीं कोई ना कोई पंगा है, मुझे लगता कि फ्रेश आलू इसके लिए चाहिए थे, मेरे आलू फ्रेश नहीं थे, तो इसके लिए प्रॉब्लम आ रही है। तो थोड़ा सा इसमें मैंने घी और ऐड किया कि अच्छे से प्रॉपर शेप में आ जाए, बट शेप में नहीं आ रहे थे। पता नहीं क्या हो रहा है यार मेरे साथ, पता नहीं मेरा बेटा कहाँ से रेसिपी लेके आया है। तो मैंने ज़्यादा बड़े करने की कोशिश नहीं की, छोटे छोटे की। जैसे दीदी जी बना रही थी लंबे लंबे, हमसे तो नहीं बना यार, ट्राई करती हूँ, कोई ना कोई गलती हुई है मुझसे, तो नेक्स्ट टाइम मैं बेस्ट बनाऊंगी। तो मैंने छोटे छोटे ही किए हैं, तो चाकू से भी कट कर लिए थे। दीदी जी के फट नहीं रहे थे, पर हमारे यहाँ पे फट रहे हैं।
क्या गलती हुई है मुझे नहीं पता, बट टेस्ट देखते हैं लास्ट में कैसा है। तो अब आगे फोक की बारी, इससे बनेगी शेप। यार शेप तो बहुत अच्छी बनी है। ऐसी सबको चाकू से काट के आपने फोक से शेप देनी है। मुझे तो आज तक यही था कि फोक सिर्फ खाने के काम आता है, पर फोक तो शेप देने के काम भी आता है। आपको क्या पहले पता था? तो चलो हम ऐसे सबको कट कर लेते हैं। पर फिर भी मुझे ना सेटिस्फेक्शन नहीं हो रही थी एक, तो मैंने फिर बहुत मेहनत के बाद एक लंबा पीस किया प्रॉपर, इसके प्रॉपर पीस भी हो गए। ये चीज़ आपने नोटिस। फिर मैंने इसके ऊपर लगाया प्रॉपर देसी घी। मैंने कहा आज मैं भी बना के ही रहूँगी, तो फाइनली मेरा बन गया है। तो अच्छे से हर एक चीज़ को बटरिंग करना पड़ता है यार लाइफ में, ये समझ लग गई है। आपने कुछ भी करना है तो बटरिंग बहुत ज़रूरी है। शेप भी बहुत अच्छी बनी है और जो फाइन पेस्ट, जो एक जो पेस्ट बोलते हैं कि स्मूथ जो भी होता है वट, तो वो हमारा बन गया था। और शेप भी यहाँ पे बहुत अच्छी, मतलब परफेक्शन हमारी आ गई, जैसे कि दीदी जी हमारी बना रही थी। तो चलो हम इसको फ्राई करना शुरू करते हैं। अब मैंने यहाँ पे रख लिया था तेल, जो कि बहुत ही गर्म हो गया था। चलो potato bites, आपका टाइम आ गया नाई नाई करने का। तो चलो गरम गरम तेल में नाई नाई करो। मैंने फेस भी दिखा दिया, फिर आप कहो ना किसी और ने बनाए। यहाँ पे हर एक इंसान प्रूफ मांगता है गाइस, इसलिए मैंने अपना फेस दिखाया। तो चलो हम एक एक करके डालना शुरू करते। तेल बहुत ज़्यादा गर्म था तो मुझे डर लग रहा था। मैं ना ज़्यादा और फ्राई का काम नहीं करती, मुझे बहुत डर लगता है पर्सनली, क्योंकि मैंने छोटे होते देखा हुआ है किसी के ऊपर तेल गिर गया था तो उसकी पूरी वहाँ से स्किन ही उतर गई थी। तो मुझे तेल से काम से सच बताऊँ बहुत डर लगता है, बट अब अपने बेटे के लिए मुझे करना था। कहते हैं ना डर के आगे जीत है, तो बिल्कुल सही कहा जिसने भी कहा, वो बहुत समझदार होगा जिसने ये शब्द कहा। तो यहाँ पे तेज़ गैस पे आपने इसको पकाना है, स्लो गैस बिल्कुल नहीं करना है। जब आपने पलटा देना है फिर आप चाहे स्लो गैस कर सकते हो, पर हमें बहुत जल्दी थी। पीछे मेरा बेटा मुझे आवाज़ें मारी जा रहा था, मम्मा बन गए बन गए। इसको बोलते हैं potato bites. और गाइस जिसको भी पोटैटो बहुत पसंद है उसको टैग करना बिल्कुल भी मत भूलना। जिसको भी आलू पसंद है बहुत ज़्यादा कि हर एक चीज़ में वो आलू लाइक करता हो तो उसको ज़रूर ये वीडियो भेज देना, क्योंकि न्यू रेसिपी है, वो भी ट्राई करे, वो बहुत ही टेस्टी बनती है। ये मुझे नहीं पता गाइस, मजाक कर रही हूँ, अभी खाने वाली हूँ मैं, अभी खाया भी नहीं हूँ, मैं पहले ही तारीफ़ें करनी शुरू कर दी है, क्योंकि शक्ल तो बहुत ही अच्छी लग रही, प्रॉपर क्रिस्पी, जैसे दीदी जी ने हमें कहे थे कि आपने ऐसे करना है वैसे करना है, तो हमने ऐसे वैसे सब कुछ वैसे ही किया। तो चलो हमारे रेडी हो गए potato bites, हम इसको निकालते हैं कढ़ाई से बाहर। बहुत ज़्यादा नहाई नहाई कर ली potato bites ने, तो हम इसको खाने का टाइम आ गया है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऐड करेंगे चाट मसाला, जो कि टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है गाइस। आ हा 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 हा, मज़ा ही आ गया देख। चलो अब बारी आ गई टेस्ट करने की। उससे पहले हम डालेंगे चंकी चाट मसाला, जो कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मेयोनीज और सॉस के साथ खाना है, इसके साथ इसका टेस्ट कैसे आता है चलो टेस्ट करके बताते हैं आपको। One two three, very hot. Oh my god, seriously amazing. मेरे बेटे को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, सच बताऊं तो। चलो अपने बेटे को बुलाती हूँ। मेरी तरफ से तो बिल्कुल दस में से दस नंबर दीदी जी को मिलेंगे। चलो दीदी जी बहुत अच्छी रेसिपी है, thank you. अब मेरा बेटा मुझे पास करेगा कैसी बनी है, देखते हैं। ओ my God!
मेरे बेटे ने भी मुझे बोला बहुत अच्छी बनी, तो मैं तो पास हो गई। आप भी ज़रूर ट्राई करना। So take care.